नमस्कार, अर्चना किचन रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे sabudana की tehri. अगर आपकी sabudana की tehri खिली खिली नहीं बनती है, चिपचिपी बनती है, तो यह वीडियो आपके लिए है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। sabudana की tehri बनाने के लिए हमने साबूदाना को रात भर के लिए इसको पानी में भिगोकर रख दिया था और इसका अभी पानी सारा मैंने निकाल लिया है, एक्स्ट्रा पानी जो भी था इसमें। अब हम इसकी tehri बनाएंगे। tehri बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई लिया है, गैस को ऑन कर देंगे और हम इसमें डालेंगे मूंगफली का तेल।
ऑयल हमारा गर्म हो चुका है।
तेल हमारा गर्म हो गया है।
अब इसमें डालेंगे मूंगफली के दाने।
अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली।
इसको चला लेंगे अच्छे से लगातार चलाते हुए।
इसको हम फ्राई कर लेंगे लगातार चलाते हुए, नहीं तो मूंगफली जल जाएगी। इसको हमें लगातार ऐसे चलाते रहना है। मूंगफली हमारी चटकने लगी है। अब ये फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। मूंगफली को हमने निकाल लिया है। अब हम इसमें दो कटे हुए कच्चे आलू लिए हैं।
मसाला
अब हम इसको भी फ्राई कर लेंगे। इसको भी हम ऐसे चलाते रहेंगे। अच्छे से हमको फ्राई करना है आलू, जब तक कि पक ना जाए अच्छी तरह से।
इसको भी निकाल लेंगे।
आलू हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हम आलू को निकाल लेंगे। इसमें से हम एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेते हैं। ऑयल बहुत ज़्यादा है, इसमें हमें 1 टेबल स्पून ऑयल रखना है।
इसमें डाल देंगे जीरा,
अब इसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने लगा है और इसमें हम थोड़ी सी कटी हुई अदरक डालेंगे
कटी हुई अदरक, कटी हुई हरी मिर्च,
और 2 कटी हुई हरी मिर्च, और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
अब इसमें हम कटे हुए टमाटर 2 डाल देते हैं। इसको भी हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। टमाटर को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा ही पकाना है टमाटर, ताकि अच्छे से घुले नहीं, खिले खिले दिखे। अब इसमें हम सेंधा नमक डाल देंगे, जो कि व्रत में खाया जाता है।
नमक डाल देंगे।
नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिला देंगे।
अब हम इसमें डालेंगे साबूदाना। इसको हम अच्छी तरह से मिला देते हैं। अच्छी तरह से साबूदाना हमारा मिल चुका है, इसको हमने चला दिया है। अब हम इसमें मूंगफली और आलू को जो फ्राई करके डाल रखा था उसको भी हम डाल देते हैं। इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। 3 मिनट तक हमें ऐसे चलाते हुए अच्छे से इसको फ्राई करना है। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे और धनिया की पत्ती से गार्निश कर देंगे और हम इसको अच्छे से मिला देंगे।
सर्व करेंगे।
साबूदाना की tehri हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। देखिए कितनी खिली खिली tehri बनकर तैयार है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।